तो गाइस चलते हैं आज इसी टॉपिक को डिस्कशन करने और समझने कि ये Great Leap Forward थियरी क्या था। बेसिकली ये china का जो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट प्लान था। जैसे हम लोग लोग के देश में जो है इंडिया में अपने प्यारे भारत में जो है वो फाइव ईयर इकोनॉमिक प्लान जो है काफी सारे जो है प्लान लागू किए गए थे और उसमें five year plan भी था। तो उसी तरीके से बेसिकली यहाँ पे जो है china में आ, उन्होंने जो है Great Leap Forward नाम का ये थियरी जो है लगाया था। बट वो क्योंकि अब हमें जो है china को समझना है तो china के कुछ जो है आ, उसके जो कल्चर फैक्ट्स हैं उसको देखना पड़ेगा। और दूसरा पॉइंट जो है उसके जो आ, आ, क्योंकि वो एक डेमोक्रेटिक नेशंस नहीं है, वो एक कम्युनिस्ट नेशन है, तो कम्युनिस्ट नेशंस की क्या महत्वपूर्णता होती है या उसकी क्या खासियत है और क्या खामियाँ है, वो दोनों चीजों पर भी नजर डालना पड़ेगा। तो बेसिकली आज चलते हैं इसी को देखने के लिए। तो इससे पहले कि आप प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो चैनल को ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। बेसिकली हुआ क्या था, जब चीन china में जो Karl Marx का थ्योरी क्या है, जो कम्युनिस्ट से और कम्युनिस्ट के नेशंस से जो है यदि कोई कम्युनिस्ट स्टेट है तो उससे डायरेक्ट Karl Marx का प्रेरणा जो है उसे मिला हुआ है। यही कारण है कि वो कम्युनिस्ट नेशन कहलाता है। Karl Marx जो हुए थे वो बेसिकली Karl Marx का जो थियरी था, तो थियरी Karl Marx का थियरी जो है वो ये था कि जो कैपिटल इंटेंसिव मार्केट है और दूसरा होता है labour intensive मार्केट। तो आप जो है कोई भी चीज का उत्पादन जब करते हो तो दो तरीका से उत्पादन कर सकते हो। एक तो वैसा उत्पादन जिसमें बहुत ज्यादा पूंजी लगा हो और जब उसे हम कैपिटल इंटेंसिव मार्केट कहते हैं या कैपिटल इंटेंसिव ये इंडस्ट्री कहते हैं। तो जो कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री होता है उसमें बेसिकली क्या होता है कि बहुत सारे बजट पैसे लगते हैं और वो जो है मशीनरी का बहुत हाई लेवल जो है ऑटोमेटिक सिस्टम्स या यूँ कहें तो सेमी ऑटोमेटिक सिस्टम्स मशीनरी का इस्तेमाल होके बनता है। लेकिन जो फिर labour intensive मार्केट है उसमें क्या होता है कि लेबर के योगदान से जो है प्रोडक्ट बनाए जाते हैं और उसे बना बेचा जाता है। तो यही दोनों डिफरेंस है। Karl Marx का जो थ्योरी था वो चाहता था कि जो labour intensive मार्केट है is more far better than the capital intensive market, but when the each and every labor okay converted into a capital uh, okay uh, labor gain the capital basically okay जब तक लेबर जो है कैपिटल इंटेंसिव बनाने के लिए कैपिटल ना गेन कर ले तब तक किसी राष्ट्र में जो है वो labour-intensive मार्केट जो है वो सही है, क्योंकि यदि कैपिटल इंटेंसिव मार्केट और labour-intensive मार्केट यदि दोनों होते हैं तो लेबर का जो है वहाँ पे शोषण होता है, यानी कि लेबर को जो है वो घाटा लगता है, उसका जो है बेसिकली उसके पैसा, मेहनत का जो है पैसा वो मालिक को मिलता है, यानी कि वो उस इंडस्ट्रियलिस्ट को मिलता है। ये थियरी था और थॉट था Karl Marx का। इसके, इस पर काफ़ी सारे विरोध हुए और इंटरनेशनल, अ, जो, उम, प-, नेशंस हैं, बहुत सारे नेशंस जो है Karl Marx के थ्योरी को अपनाया, कुछ लोगों ने नहीं अपनाया। कुछ लोगों ने, अ, डेमोक्रेटिक थ्योरी या ओपन मार्केट सिस्टम्स को लगाया, अपनाया, तो काफ़ी सारे जो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी हुआ, टाइम टाइम पे जो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ। लेकिन बहुत सारे नेशंस थे जो Karl Marx के थ्योरी को मानता था, जिसमें आपको रसिया या china जैसे देश मान देखे जा सकते हैं। तो चीन में भी Karl Marx के थ्योरी, तो कुछ कम्युनिस्ट के जो ग्रेट लीडर हुए हैं उसमें Karl Marx का नाम भी आता है और उसमें जो है, हम्म, स्टालिन का भी नाम आता है, उसमें Mao Zedong का भी नाम आता है। तो ये सब जो है काफी महत्वपूर्ण कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर हुए हैं पूरे दुनिया में। अब क्या होता है कि जब चीन में उसी तरीके से जो है Mao Zedong था, जो Mao Zedong क्या कहता है कि पूरे जो एग्रीकल्चर लैंड है उसमें जो है आग लगा देता है और एक नए इंडस्ट्री युग का china के अंदर शुरुआत करता है। उस वक्त इंडिया, indian economy जो था चाइनीज इकोनॉमी से ज्यादा आगे चल रहा था। तब की बात है कि जब Karl Marx ने ऐसा किया और फिर जो है वो गाँव में जाकर जो है नए नए इंडस्ट्री का जो है उद्घाटन किया, बनाया, और वो बेसिकली labour-intensive मार्केट ही हुआ करता था, जहाँ पे लेबर की मदद से ओके काम करने वाले आदमी जो है बहुत सारी चीज उत्पादन बनाते थे और फिर उसको इंटरनेशनलाइज किया, मार्केट में बेचा। तो इससे धीरे धीरे जो है कैपिटल गेन हुआ और कैपिटल गेन होने के बाद जो है कहना china की स्थिति जो है वो बदलने लगा। तो यही कारण जो है है और इसमें के दौरान जो है लाखों करोड़ जो है लोगों का हत्या किया Mao Zedong ने, क्योंकि जितने भी कैपिटलिस्ट थे उसको मार दिया गया और फिर या तो फिर वो china डर के कारण छोड़ दिए। तो ये तमाम मुद्दे हैं। अब इस थ्योरी का असर जो है china के जो, अम, सोसाइटी डेवलपमेंट है या कम्युनिटी पे भी आपको देखने को मिल सकता है। जैसा कि आप चाइनीज कल्चर देखते हो कि कुछ भी खाता है, अ, वो कीट पतंगे कुछ भी खाता है, तो इसका जो है बेसिकली इसी टाइम से जो है कहीं ना कहीं china का सोसाइटी डाइवर्ट किया, क्योंकि जब Mao Zedong ने Great Leap Forward का नारा दिया और लाखों लोग जो है जब गाँव में जाकर जो है खेतों में आग लगा दिया गया, अ, क्योंकि वहाँ पे जो है छोटे जो है मीडियम स्मॉल स्केल इंटरप्राइज लगता, जो labour-intensive होता उस वक्त धीरे धीरे उसे था कि वो कैपिटल इंटेंसिव में बदलेगा, जो आज बदल गया है।
तो इस कारण से जो है अनाज का बिल्कुल ही शॉर्टेज हो गया china के अंदर और काफ़ी चाइनीज लोग जो है वो उन्हें खाने को नहीं मिलता था। लाखों बच्चे जो है मारे गए, ऐसा रिपोर्ट में कहा जाता है। जो है करोड़ों लोग जो है जान अपना गंवा दिए इस एजेंडा की वजह से। तो तमाम ऐसी जो है गतिविधियां हुआ। तो इस वजह से Mao Zedong को कुछ लोग जो है china में भगवान के तरीके से पूजते हैं, जबकि कुछ लोग जो है उसे एकदम जो है भद्दी नज़रों से देखा करता है। तो ये जो है china का एक इकोनॉमिक हिस्ट्री है। तो आशा उम्मीद करता हूँ कि ये लेक्चर आप लोगों को अच्छा पसंद आया होगा। तो गाइज यदि चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लो चैनल को आप, ताकि आपको ऐसे ही कंटिन्यू नोटिफिकेशन मिलता रहे तमाम ऐसी जानकारियों को। तो thanks a lot, have a nice day, see you soon, take care and good bye.